हेलो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास सिक्स का चैप्टर इलेवन, जो देखकर भी नहीं देखते कि शब्दार्थ और वेरी शॉर्ट question answer. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं वर्ड मीनिंग। पहला वर्ड है आश्चर्य, यानी हैरानी। उसका मतलब होता है अचरज। कई बार ऐसा होता है अचरज लिख देगा तो आपको उसका मतलब लिखना होगा आश्चर्य या हैरानी। दोनों तरीकों से आप आंसर लिख सकते हैं। दूसरा है रोचक, दिलचस्प। तीसरा मखमली, मलमल के समान। अपार, बहुत, संवेदना, अनुभूति, क्षमता, योग्यता, कद्र यानी गुणों की पहचान। नियामक, ईश्वर की ओर से दी जाने वाली वस्तुएँ, मधुर, मीठे, आस, उम्मीद। अब हम पढ़ेंगे इसके वेरी शॉर्ट question answer, जो देखकर भी नहीं देखते पाठ के लेखक कौन है? तो बच्चों उत्तर है जो देखकर भी नहीं देखते पाठ के लेखक स्वयं लेखिका हैं, हेलेन केलर। ठीक है, ये कौन स्वयं है। हेलेन केलर प्रकृति की चीज़ों को किस प्रकार पहचानती है? तो वो प्रकृति की चीज़ों को छूकर पहचानती हैं। लेखिका को किसमें मज़ा आता है? तो उत्तर है लेखिका को फूलों की पंखुड़ियों को छूने, उसकी घुमावदार बनावट को महसूस करने में मज़ा आता है। अगला क्वेश्चन है, लेखिका किसके मधुर स्वर पर मंत्र मुग्ध हो जाती हैं? तो उत्तर है लेखिका चिड़िया के मधुर स्वर पर मंत्र मुग्ध हो जाती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, इस दुनिया के अधिकांश लोग कैसे हैं? तो उत्तर है इस दुनिया के अधिकांश लोग संवेदनहीन हैं, वे अपनी क्षमताओं की कदर करना नहीं जानते।